Welcome to Care4Studies. तो आज हम पढ़ेंगे chapter number 5 Separation of Substances के NCERT के एक्सरसाइज क्वेश्चंस। तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन के साथ, जो कि है why do we need to separate different components of a mixture, give two examples. तो यहाँ हमें बताना है कि हमें मिक्सचर के कंपोनेंट्स को क्यों अलग-अलग करने की ज़रूरत है और हमें यहाँ दो एग्जाम्पल भी देने हैं। तो we need to separate different components of a mixture because पहला रीजन है टू सेपरेट हार्मफुल और non useful substances that may be present in a mixture. तो हार्मफुल या, अ, ऐसे सब्सटेंस जो काम के नहीं हैं वो एक मिक्सचर में हम अलग कर सकते हैं by using separation techniques. Second जो, अ, रीज़न है कि हम सेपरेशन करते हैं वो इसलिए करते हैं to separate useful component if we need to use them separately. तो अगर मिक्सचर में कोई एक ऐसा यूजफुल कंपोनेंट है जो हमें यूज़ करने की ज़रूरत है, जो हमें इस्तेमाल करना है, तब भी हम सेपरेशन टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं। तो दो एग्जाम्पल इसके हैं। पहला एग्जाम्पल हम दे सकते हैं removal of stones from pulses. दाल में से मतलब अगर हमें स्टोन्स अलग करने हों तो हम सेपरेशन टेक्निक यूज़ कर सकते हैं। सेकंड जो है वो है separation of salt from sea water. तो नमक हमें अगर चाहिए सी वाटर में से तब भी हम सेपरेशन टेक्निक यूज करेंगे। सेकंड क्वेश्चन है what is winnowing, where it is used. तो हमें यहाँ बताना है विनोइंग की डेफिनेशन और वो कहाँ पे यूज होती है। Winnowing is a process of separating heavier and lighter components of mixture by wind और बाय ब्लोइंग एयर। तो विनोइंग एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें हम हैवी और लाइट पार्टिकल्स को अलग-अलग कर देते हैं मिक्सचर के। कैसे? हवा का या फिर जब एयर ब्लो करती है तो उसका इस्तेमाल करके। This method is commonly used by farmers to separate lighter husk particles from heavier seed grains. तो ग्रेन में से अगर हस्क को अलग करना हो तो फार्मर विनोइंग टेक्निक का ही यूज करते हैं। थर्ड क्वेश्चन है how will you separate husk और dirt particles from a given sample of pulses before cooking. तो, अ, कुक करने से पहले अगर दालों में से हमें हस्क मतलब छिलके या कोई भी डस्ट पार्टिकल है तो वो हम किस तरह सेपरेट करेंगे वो हमें यहाँ पे बताना है। तो इसका आंसर है हस्क और dirt particles from pulses are separated by hand picking method. तो जब हम खाना बनाते हैं तो दाल इतनी ज़्यादा अमाउंट में तो होती नहीं कि हम उसे हैंड पिकिंग से सेपरेट ना कर पाएँ, तो इसीलिए यहाँ पे हस्क या डर्ट पार्टिकल्स को आप हैंड पिकिंग से ही सेपरेट करोगे, क्योंकि हस्क या डर्ट पार्टिकल्स अलग से दिख जाते हैं, इजीली विजिबल हैं और हैंड पिकिंग से आसानी से, क्योंकि अमाउंट छोटा है, बहुत कम क्वांटिटी में होती है दाल, अ, ऐसे नहीं होता कि हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा, इसीलिए हम यहाँ पे हैंड पिकिंग यूज़ करते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है what is sieving, where is it used. यहाँ हमें बताना है सीविंग क्या होती है और वो कहाँ यूज होती है। Sieving is a method of separation which allows the fine particles to pass through the holes of the sieve while the bigger impurities remain on the sieve. तो सीविंग एक ऐसी टेक्निक है, एक ऐसी सेपरेशन टेक्निक है जिसमें जो फाइन पार्टिकल्स होते हैं, मतलब छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, वो तो होल से पास हो जाते हैं सीव के, लेकिन जो बड़ी इम्प्योरिटीज है वो सीव में ही रह जाती है। It is used at home to separate bran from wheat. तो अगर, अ, वीट में से, मतलब आटे में से जो ब्रान मतलब चोकर अगर हमें सेपरेट करना है तो हम सीविंग मेथड ही यूज कर सकते हैं। आप यहाँ पे और कोई भी एग्जाम्पल दे सकते हो, जैसे इंडस्ट्रीज में या कंस्ट्रक्शन साइट पे अगर हमें ग्रेवल और सैंड, अ, ग्रेवल, सैंड, पेबल्स इनको अलग-अलग करना हो तब भी सीविंग का ही इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है how will you separate sand and water from their mixture. तो सैंड और वाटर का अगर मिक्सचर है मेरे पास तो वो कैसे सेपरेट होगा, ये यहाँ पे बताना है। We can separate sand and water from their mixture by the following methods. तो अब यहाँ पे मैं आपको कुछ मेथड्स बताने वाली हूँ जिससे हम सैंड और वाटर का मिक्सचर अलग-अलग कर सकते हैं। तो पहला मेथड है सेडिमेंटेशन एंड डिकेंटेशन का। Sand being insoluble and heavier than water settles down at the bottom. तो सैंड क्योंकि पानी में सॉल्युबल नहीं होता और हैवी भी होता है ये पानी से, इसीलिए ये नीचे बैठ जाता है। जिस भी बीकर या जिस भी वेसल में आप लोगे उसके तले पर, उसके नीचे, अ, सैंड, अ, सेटल डाउन कर जाएगा। Then water can be separated from sand by transferring it into another vessel. उसके बाद वाटर को हम सेपरेट कर सकते हैं सैंड से। कैसे? हम वाटर को किसी दूसरे बीकर में ट्रांसफर कर लेते हैं, मतलब डिकेंटेशन का मेथड यहाँ पे हम यूज कर लेते हैं। सेकेंड जो मेथड है वो है filtration. The mixture of sand and water is poured on a piece of cloth और filtration funnel so that water passes through it and sand remains on the piece of cloth और फिल्टर पेपर। अब फिल्ट्रेशन भी हम कर सकते हैं इस मिक्सचर को सेपरेट करने के लिए। कैसे? जो मिक्सचर है उसको हम पोर कर देंगे या तो किसी कपड़े में या फिर फिल्ट्रेशन फनल में। तो क्या होगा, जो पानी है वो तो पास कर जाएगा फिल्ट्रेशन फनल या फिर क्लोथ से, लेकिन जो सैंड है, सैंड वहीं पे रह जाएगा, वहीं रिटेन करेगा। तो सैंड क्लोथ पे या फिल्टर पेपर पे रह जाता है। इस तरह हम यहाँ पे सैंड और वाटर को सेपरेट कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, is it possible to separate sugar mixed with wheat flour? If yes, how will you do it? तो क्या शुगर मतलब चीनी और व्हीट फ्लावर मतलब आटा, क्या इन दोनों को सेपरेट करना पॉसिबल है? अगर है तो हम किस तरह सेपरेट करेंगे, ये हमें यहाँ पे बताना है।
Yes, it is possible to separate sugar mixed with wheat flour. This can be done through the process of sieving. तो चीनी और आटे को सेपरेट किया जा सकता है और कैसे करेंगे वो हम सीविंग मेथड मतलब छान के कर सकते हैं इन दोनों को अलग। The mixture of sugar and wheat flour is allowed to pass through a sieve. तो इसे हम, अ, सीव के थ्रू पास करा लेते हैं, तो जो फाइन व्हीट फ्लावर है मतलब जो आटा है वो पास कर जाएगा, while sugar remains on the sieve. और शुगर क्योंकि पार्टिकल्स उसके बड़े हैं इसीलिए वो सीव में ही रह जाएँगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है how would you obtain clear water from a sample of a muddy water. तो अगर मडी वाटर है हमारे पास तो मडी वाटर से क्लियर वाटर हम कैसे ऑब्टेन कर सकते हैं, हमें कैसे मिल सकता है? तो इसका आंसर है by the method of filtration we can obtain clear water from a sample of muddy water. तो हम मडी वाटर, अ, से clear water by the method of filtration, filtration के थ्रू ऑब्टेन कर सकते हैं। कैसे? हम, अ, जो मडी वाटर है उसे पास कराएँगे फिल्ट्रेशन फनल से या किसी भी, अ, कोई भी हमारे पास अगर, अ, स्ट्रेनर है तो उससे हम पास करा सकते हैं। Clear water will pass through it while mud will remain on the filter paper. तो जो क्लियर वाटर है वो तो फिल्ट्रेशन फनल में पास कर जाएगा फिल्टर पेपर से, लेकिन मड वहीं फिल्टर पेपर पर रह जाएगी। तो इस तरह वाटर और मड अलग-अलग हो जाते हैं और हमें क्लियर वाटर मिल जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स। पहला है the method of separating seeds of paddy from its stalk is called dash. तो अगर मुझे धान में से सीड्स और स्टॉक को अलग करना है तो क्या करूँगी मैं? तो हम करते हैं थ्रेशिंग। थ्रेशिंग मैंने आपको बताया था, फार्मर्स क्या करते हैं, स्टॉक को लेते हैं, उसे जमीन पे बहुत तेज तेज पटकते हैं, तो जितने सीड्स हैं या जितने ग्रेन्स हैं वो अलग हो जाते हैं स्टॉक से। नेक्स्ट है when milk cooled after boiling is poured onto a piece of cloth, the cream that is malai is left behind on it. This process of separating cream from milk is an example of dash. तो यहाँ बोला है कि जब हम गर्म करते हैं, उबालते हैं दूध को, उसके बाद जब दूध ठंडा हो जाता है और हम अगर उसे छानते हैं, हम उसको अगर एक कपड़े में डालते हैं तो मलाई पीछे रह जाती है। तो ये प्रोसेस क्या है? ये प्रोसेस है फिल्ट्रेशन का प्रोसेस। नेक्स्ट है salt is obtained from sea water by the process of dash. तो हम ये पहले ही पढ़ चुके हैं, अगर हमें नमक चाहिए सी वाटर में से तो हमें इवेपोरेशन करना होगा।
Next fill in the blank है, impurity settled at the bottom when muddy water was kept overnight in a bucket. The clear water was then poured off from the top. The process of separation used in this example is called dash. तो इम्प्योरिटीज, अ, बोला हुआ है कि बकेट को, बकेट में हमने मडी वाटर ओवरनाइट रख दिया, उसको डिस्टर्ब नहीं किया, तो जितनी इम्प्योरिटीज थी वो बकेट में नीचे सेटल डाउन हो गई। उसके बाद जो क्लियर वाटर था, जो क्लीन पानी था, वो हमने पोर कर दिया, अ, किसी दूसरी बकेट में, किसी दूसरी चीज़ में। तो ये जो प्रोसेस हमने यूज़ किया सेपरेशन का, ये कौन सा है? तो ये प्रोसेस है सेडिमेंटेशन एंड डिकेंटेशन का। Ninth question is true और फॉल्स। तो हमें बताना है कि ये जो स्टेटमेंट्स हैं ये ट्रू है या फॉल्स है। फर्स्ट स्टेटमेंट है a mixture of milk and water can be separated by filtration. तो यहाँ लिखा है कि मिल्क और वाटर को हम सेपरेट कर सकते हैं फिल्टर करके। तो ये स्टेटमेंट गलत है, फॉल्स है, क्योंकि दोनों क्या है, मिसिबल लिक्विड है, आपस में मिक्स हो जाते हैं, और जो लिक्विड्स आपस में मिक्स हो जाते हैं उन्हें हम फिल्टर करके अलग-अलग नहीं कर सकते। सेकेंड, अ, जो स्टेटमेंट है वो है a mixture of powdered salt and sugar can be separated by the process of winnowing. तो सॉल्ट और शुगर को यहाँ लिखा है कि हम विनोइंग से सेपरेट कर सकते हैं। ये स्टेटमेंट भी गलत है, क्योंकि विनोइंग तब यूज हो सकती है जब एक कंपोनेंट मिक्सचर में भारी हो और एक हल्का हो, लेकिन यहाँ पे पाउडर्ड सॉल्ट और शुगर दोनों का ही वेट ऑलमोस्ट सेम रहता है, इसीलिए विनोइंग से ये सेपरेट नहीं हो सकता। नेक्स्ट है separation of sugar from tea can be done with filtration. तो, अ, इस स्टेटमेंट में है कि चाय में से हम, अ, चीनी को अलग कर सकते हैं फिल्ट्रेशन करके, तो ये स्टेटमेंट भी गलत है। हम घर पे जब चाय बनाते हैं तो जब हम फिल्ट्रेशन करते हैं चीनी अलग थोड़ी हो जाती है, तो, अ, शुगर डिसॉल्व हो जाती है टी में, इसीलिए ये फिल्ट्रेशन से, अ, अलग-अलग हम नहीं कर सकते। नेक्स्ट है grain and husk can be separated with the process of decantation. तो डिकेंटेशन तो हम लिक्विड्स में यूज करते हैं और यहाँ दोनों ही कंपोनेंट सॉलिड है, तो यहाँ पे भी, अ, ये जो स्टेटमेंट है ये गलत है, फॉल्स है। ग्रेन और हस्क हम डिकेंटेशन से सेपरेट नहीं कर सकते। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है lemonade is prepared by mixing lemon juice and sugar in water. You wish to add ice to cool it. Should you add ice to the lemonade before और after dissolving sugar? In which case would it be possible to dissolve more sugar?
So thank you for watching. आज की क्लास के लिए सिर्फ इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, इसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें and hit the bell icon, जिससे हम जब भी एक नई वीडियो डालें तो आप तक नोटिफिकेशन सबसे पहले पहुंचे। Thank you.
आप अपने डाउट्स, सजेशंस और आपको जिस भी टॉपिक पर वीडियो चाहिए हमें कमेंट करके बताएं।